थाना बाह क्षेत्र में युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। युवक फूफा को एक लाख रुपए देने गया था। उसके बाद रिश्तेदार शव लेकर घर पहुँच गए। कोई संतोषजनक जवाब न मिलने पर पिता ने रिश्तेदारों पर ही हत्या का आरोप लगाया है। थाना बाह क्षेत्र में युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत के बाद रिश्तेदार शव घर लेकर पहुँच गए। जवान बेटे का शव देख परिवार में कोहराम मच गया। रोते रोते पिता बेहोश हो गए। पिनाहट के गाँव कुंवरगढ़ी में रहने वाले नेक सिंह के जीजा प्रॉपर्टी का बैनामा करा रहे थे। नेक सिंह ने अपने बेटे अमित को एक लाख रुपए लेकर जीजा के पास गाँव कंजारा बाह भेजा था। अमित घर नहीं पहुँचा तो पिता ने मोबाइल पर संपर्क करने का प्रयास किया, लेकिन बेटे से बात नहीं हो सकी।
घटना ये हुई, मेरे फूफा, उसके बच्चे के फूफा के यहाँ बैनामा था, मेरे बहनों के यहाँ। मैंने एक लाख रुपए देने को बोला, चौबीस तारीख का बैनामा। बाईस तारीख को मैंने एक लाख रुपए दे के छोटे बच्चे को पैसे देने के लिए भेज दिया।
क्या नाम है उसका?
अमित है, भेज दिया वहाँ। मैंने एक बजे कॉल लगाया, ग्यारह बजे निकला। एक सौ चालीस या डेढ़ सौ कॉलें पाँच छः जने ने सब रिश्तेदारों ने मिलकर की फ़ोन बरोबर बजता रहा, पर नहीं किसी ने उठाया। इसके बाद में उन लोगों ने करीबन तीन, साढ़े तीन बजे के करीबन, मुझे नहीं पता क्या हुआ, डेड बॉडी लेके दरवाजे पे आए। दरवाजे पे आए डेड बॉडी लेकर। मैंने अपने बच्चे की लाश देख कर मैं बेहोश हो गया। मुझे नहीं पता है क्या हुआ है। थोड़ी देर बाद होश आया, जब तक बीस पच्चीस मिनट में जल प्रवाह कर दिया उन्होंने। दस पाँच लोग गाँव के, के पीछे होंगे, उन्होंने कहा जल्दी ले चलो, इसे अटैक पर जाएगा, इसका घर सब अटैक में डूबा है, मर जाएगा, ये है, जल्दी लेके चंबल में जल प्रवाह कर दिया उन्होंने।
फूफा अमित का शव लेकर गाँव कुंवरगढ़ी पहुँचे। पिता ने बेटे की मौत का कारण पूछा, लेकिन फूफा और उनके परिजनों के अलग अलग बयान थे। कोई फांसी लगाने तो कोई बटेश्वर में शव मिलने की बात बोल रहा था। विरोधाभासी बयानों पर पिता ने हत्या का आरोप लगाया है। पिता का कहना है कि वो रोते रोते बेहोश हो गया था। इसी बीच रिश्तेदारों ने अमित के शव का चंबल में प्रवाह कर दिया। सूचना मिलने पर पहुँची पुलिस शव को चंबल में तलाश करा रही है।
यह पूछा, कभी बताते हैं बच्चे ने फांसी दी है। दूसरे भाई को पूछा, दोनों भाई लेके आए। दूसरे भाई को पूछा, बंटी को, वो बोले बटेश्वर रोड से उठा के लाए हम इसको। बड़े वाले को पूछा, अपने बहनों को, वो बोले बेसमेंट से उतारा है, मुझे कोई खबर नहीं दी, ना कोई फ़ोन आया। पर उसमें मेरी एक बहन रहती है, उससे बड़ी, मात्र पचास मीटर पर उसका घर है, उसे भी नहीं बताया। यही घटना है। ये पूरा यकीन के साथ कह रहा हूँ, इनने मेरी घटना की है, इन्हीं लोगों ने मारा है, हत्या की है।
हत्या की है। कौन लोग हैं वो?
एक तो यशपाल सिंह है, एक जयवीर सिंह उर्फ बंटी, ये दो लोग हैं। और अन्य लोग के थे वो तो मैंने देखा नहीं, ये थे, थे।
आपने तहरीर दी है थाने में?
हाँ दी है, बाहर थाने का है।
किस थाने का मामला है ये?
पुलिस की।
पुलिस अभी तो कोई संज्ञान नहीं लिया है। कल मैं तहरीर दे के आया हूँ। अब आगे देखता हूँ क्या करती है।
अभी गोताखोर आए हैं?
अभी नहीं आए।
बारिश के चलते चंबल उफान पर होने के कारण शव नहीं मिल रहा है। स्टीमर नाव से गोताखोर शव तलाशने में लगे हुए हैं। पुलिस शव का पोस्टमार्टम करा मौत का कारण जानने का प्रयास कर रही है। चंबल पर परिजनों के साथ काफी संख्या में ग्रामीण मौजूद हैं। रिश्तेदारों ने शव चंबल में प्रवाह कर दिया है। इसके साथ ही अमित की बाइक और एक लाख रुपए का भी पता नहीं चला है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। Sea News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।